क्वेश्चन है I purchased a hair dryer for rupees five thousand four hundred including eight percent VAT find the price before VAT was added. ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया है कि एक hair dryer खरीदा गया है, ठीक है, जिसका कीमत क्या है 5400, इसका प्राइस है इंक्लूडिंग वैट। वैट को मिलाकर, वैट होता है एक टैक्स होता है, वैट का फुल फॉर्म होता है वैल्यू एडेड टैक्स। तो एक टैक्स है जिसको मिलाकर के एक hair dryer का कीमत है 5400 रुपीज़। ठीक है, तो पूछा जा रहा है find the price before VAT was added, है ना। तो उसका प्राइस बताइए जब वैट इसमें ऐड नहीं किया गया था। वैट ऐड करने के बाद हो रहा है 5400, तो अगर वैट ऐड नहीं करेंगे 8% का तो इसका प्राइस क्या होगा। ठीक है, इस चीज़ को पूछा गया है। तो इसको मान लेंगे एक्स। ठीक है, सॉल्यूशन में लिखेंगे let price before VAT be x. ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे let price before VAT be x. मान लिया कि वैट से पहले इसका प्राइस जो है एक्स रुपीज था, वैट ऐड करने से पहले। तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला गया है कि वैट मिला करके 5400 है। ठीक है, तो क्या करेंगे, इसका जो ओरिजिनल प्राइस यानी बिना वैट ऐड किए का जो प्राइस है वो एक्स है, तो इसका ओरिजिनल प्राइस क्या है, एक्स है, और प्लस, ठीक है, इसका 8% जो ओरिजिनल प्राइस था उसका 8% इसमें ऐड करेंगे तब जाकर क्या आएगा 5400। तो इसमें ऐड करेंगे eight percent of original price, मतलब x, x original price plus उसका 8% इक्वल टू आ रहा है, दोनों को प्लस करके कितना आ रहा है 5400 आ रहा है दोनों को ऐड करके। ठीक है, तब इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर एक इक्वेशन बन गया, इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे, एक्स का वैल्यू फाइंड कर लेंगे और हमारा प्राइस जो है आंसर जो है आ जाएगा। तो सॉल्व करते हैं इसको, एक्स प्लस 8% मतलब हो गया eight by hundred of x equal to five thousand four hundred. आगे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा x plus eight by hundred of x करेंगे तो eight into x eight x हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे eight x by hundred equal to five thousand, five thousand four hundred, five thousand four hundred. Solve करते हैं आगे, तो क्या होगा, इसका एलसीएम हो जाएगा 100, डिवाइड करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे हंड्रेड एक्स हो जाएगा प्लस यहाँ पर हो जाएगा eight x equal to five thousand four hundred. आगे सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, hundred plus eight one hundred eight हो गया x by hundred equal to five thousand four hundred, जैसे था वैसे ही लिख दिया गया।
आगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वन हंड्रेड एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो यहाँ पर हो जाएगा one hundred eight x equal to five four double zero और यहाँ पे डबल जीरो मल्टीप्लाई करके आ गया। ठीक है, इसके आगे यहाँ पर आगे सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पर हो जाएगा one hundred eight x equal to five four four times zero, ठीक है, इतना आ गया मल्टीप्लाई करके। तो x का वैल्यू क्या होगा, x का वैल्यू होगा five four one two three four times zero divided by कितना है वन हंड्रेड एट। ठीक है, फिफ्टी फोर से टू टाइम्स में कट जाता है, fifty four one times, one hundred two cut जाएगा टू टाइम्स, इक्वल टू यहाँ पर आ जाएगा one zero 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 zero, है ना, टेन थाउजेंड डिवाइडेड बाई, यहाँ पे टू नीचे था तो टू आ गया, टेन थाउजेंड बाई टू। अब टेन थाउजेंड के डिवाइड करेंगे टू से तो आ जाएगा फाइव थाउजेंड, यानी कि x का जो वैल्यू है वो आ गया यहाँ पर फाइव थाउजेंड। ठीक है, x का वैल्यू आ गया है फाइव थाउजेंड इस तरह से। और x हमने मान लिया था यहाँ पर वैसा प्राइस बिफोर वैट भी x है ना, मतलब वैट ऐड करने के पहले जो प्राइस था उसको हमने x माना था यहाँ पर, तो x का वैल्यू वो आ गया और पूछा गया था यही चीज़, तो नीचे लिखेंगे हेंस, नीचे लिखेंगे hence the price of the price of hair dryer hair dryer before before the addition before the addition of VAT equal to कितना हो गया रुपीस फाइव थाउजेंड आंसर। ठीक है, इस तरीके से इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.